हरे कृष्णा, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज का मेरा वीडियो है संतान प्राप्ति के लिए कौन से देवता की पूजा करें, संतान प्राप्ति के लिए किस देवी देवताओं की आराधना करनी चाहिए। इससे पहले फ्रेंड्स, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन में ज़रूर प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं ऐसी वीडियो लाती रहूँगी तो आप तक पहुँच सके। तो वीडियो शुरू करते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि कई लोग ऐसे होते हैं कि उनके शादी के तीन चार साल निकल जाते हैं और वो बच्चे नहीं कंसीव कर पाते, उनके बच्चे नहीं होते हैं, तब तो निराशा बन जाती है। कई लोग ऐसे निराश हो जाते हैं एकदम कि बच्चे नहीं होंगे, ज़िंदगी ही ऐसी व्यर्थ हो गई है बच्चों के बिना। तो इसके लिए कुछ उपाय हैं और ऐसे भगवान का मंत्र जाप और पूजा करना है जिससे हमें संतान प्राप्ति करने में सहायक हो। यदि किसी परिवार में संतान सुख मनचाही श्रेष्ठ व संसारिक संतान की कामना है तो हमें ऐसे उपाय जरूर करना चाहिए। तो उपाय यह है कि दंपति को गुरुवार का व्रत रखकर पीले वस्त्र धारण करें, पीली वस्तुओं का दान करें, यथासंभव पीला भोजन ही करें। पीला मतलब गुरुवार का व्रत रखना चाहिए, पीले वस्त्र धारण करना चाहिए और पीले वस्तुओं का दान करना चाहिए और पीली वस्तुओं का ही भोजन करना चाहिए। माता बनने की इच्छुक महिला को चाहिए कि गुरुवार के दिन गेहूं के आटे की दो मोटी लोई बनाकर उसमें भींगी चने की दाल और थोड़ी सी हल्दी मिलाकर नियम पूर्वक गाय को खिलाए। मोटी रोटी उसमें थोड़ी सी चना की दाल मिला के गाय को खिलाना है। उत्तम संसारिक संतान के लिए शुक्ल पक्ष के किसी भी दिन बरगद के पत्ते को धोकर साफ करके उस पर कुमकुम से स्वास्तिक बनाकर उस पर थोड़े से चावल और एक सुपारी रखकर सूर्यास्त से पहले किसी मंदिर में अर्पित कर दें और प्रभु से संतान का वरदान देने के लिए प्रार्थना करें। निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ति होगी। पूर्व फाल्गुन नक्षत्र में आम की जड़ को लाकर उसे दूध में घिसकर स्त्री को पिलाएं। यह पिलाएं, यह सिद्ध एवं परीक्षित प्रयोग है। उत्तर फाल्गुन नक्षत्र में नीम की जड़ लाकर सदैव अपने पास रखने से निसंतान दंपतियों को संतान सुख प्राप्ति अवश्य होती है। नींबू को नींबू की जड़ को दूध में पीसकर उसमें शुद्ध देसी घी मिलाकर सेवन करने से पुत्र की प्राप्ति होती है। यदि विवाह के 10 या 12 वर्ष बाद भी संतान न हो तो मदार की जड़ को शुक्रवार को उखाड़ लें, उसे कमर में बांधने से स्त्री अवश्य ही गर्भवती होती है।
सो फ्रेंड्स, यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।